अधा काने के लिए क्या किया जाए तो ऐसा कुछ लिया जाए जो घर में अविलेबल है तो क्या है अविलेबल बैस्बेशन है सक्कर है सुजी भी है और ड्राइप्रूट्स में से बादाम है मेरे पास और कुछ नहीं है तो इसको बनाते हैं तो सक्कर को चलिए हमने बसको कड़ाई में डाल देते हैं ताकीब का चास्नी बन जाए गैस कौन कर दीए इसमें एक कटूरी पानी दूँगी जिससे यह सक्कर पुरा इसमें डूब चलिए और गी का मात्रा में आपको बाद में बता होंगी कि लॉक्डाउन में उतास घर में सामान नहीं रहता है तो मैं कम सामान में ही आपको लड़ू बनाके दिखाती है यह देखिए ऐसा चीनी इसमें घुल जाएगा और थोड़ा से गाढ़ा करूँगी फिर गैस को बन कर देखिए थोड़ा सा महनत है बाकि अपने आप हो जाएगा यह देखिए जब यह ऐसा गाढ़ा हो जाए तब आप गैस को बंद कर दीजिए और इसको ठंडा होते तक ऐसे चलाते रहेंगे तक और यह एकदम बुर्भुरा हो जाएगा फिर उसको बैशन पाकर मिला देनी क्यों से यह देखिए यहां से जब यह कि इसल जीए से गिरता है इसलोकी स का मतलब यह को घःता इस यह गया है यह ए प 15 1 007 कड़ाई में धीरे आच पे एकदम सिम में आप इसको बेसन को भूनिए बिना घी के देखिए मैं बेसन डाल दीए इसके एकदम कम फ्लेम में इसको भूनना है दीरे दीरे इसको भूनना है जिसमें गुठली गुठली जो भी हो वो नहीं पड़ेगा क्या है ना घी देने से एक तो बच्चे लोगी खाना ज्यादा पसंद नहीं करते और दूसरी बात है कि वो अच्छे से मेरे से भूनाता नहीं है इसलिए मैं इसको सूखे कड़ाई मे दाल दूए बेशन में जोजी रखिया इसको देने से क्या होता है बेशन मुह में चिपकता नहीं है जब आप लड़ू खाएंगे तो आपके मुह में चिपकेगा नहीं इसको मैं दीरे दीरे लाल करके बुलूंगे यह को चासनी को ऐसे धीरे-धीरे बैटके घुमाते रही है उसके बाद यह ठंडाओं के ऐसा हो जाएगा बुलूरा अब इसको मैं उसमें मिला दूंगे वेशन को जो भूनूंगे उसमें इसको मिला दूंगे अब दो मिला लेते हैं इसको ठंडा होने के बाद लड़्डू बनाना सिखाऊंगे अब अब बच्चे द्राइफ्रूस खाना पसल नहीं करते हैं इसले में बादाम को देके पीस दी हुदा ताकि यह छुपा रहा होगा इस बाने उसको शरीर में उसको अच्छा जाए और यह सक कर जो मैं दिखाई थी आपको यह ऐसा होगा यह देखिए ऐसा अब इसको मैं इसले मिला है और मैं घी रखी हूं साथ में अगर यह लट्टू नहीं बने बंदेगा जैसे ऐसे नहीं होगा ऐसे बंदना चाहिए ना अगर ऐसा नहीं होगा तब फिर मैं उपर से घी मिलाओंगे देखिए यह बंद रहा है आप पुरा मिला लेती हो फिर आपको दिखाते हूं देखिए यह एक्तम अच्छे से मिल गया है तो मैं से तीन चम्मच घी में इतना सारा लट्टू का बनाई है जिसको खाने से स्वाथ भी अच्छा आएगा और मन भी अच्छा रहेगा देखि अच्छा बड़ा चोटा साइज आप बना सकते हैं इसमयर बनाते हैं एक कटोरी बेशन में में 21 रट्टू बनाया देखिए अब इसको स्टोर करके आप रखिए और खाना खाने के बाद जब आपको श्रिट कुछ खाने का मन करें तो आप इसको खाईए और इंजॉय किज आप बनाते हैं एका सकता हैं में एक बद्टू